नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान एशिया कप से बाहर हुई Srilanka ने रोंद कर बनाया फाइनल में अपनी जगह टीम इंडिया से होगा। 17 सितंबर को महामुकाबला। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी और किस तरह Srilanka ने पाकिस्तान को सुपर फोर के सेमीफाइनल में हराया है बताएँगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप भी भारतीय टीम के सच्चे फ़ैन है तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एशिया कप दो हज़ार तेईस के फाइनल में खेलने वाली दूसरी टीम का फैसला हो चुका है। सत्रह सितंबर को टीम इंडिया के साथ खिताबी टक्कर में बांग्लादेश का सामना होगा। सेमीफाइनल माने जा रहे मुकाबले में पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए मोहम्मद रिजवान के नवाज़ छियासी रन के दम पर सात विकेट पर दो सौ बावन रन का बड़ा स्कोर खड़ा किया। आखिरी गेंद पर Srilanka ने लक्ष्य को हासिल कर दो विकेट से रोमांचक जीत दर्ज की। सत्रह सितंबर को भारत से अब Srilanka का सामना होने वाला है। Srilanka की टीम आसानी से जीत की तरफ़ बढ़ती नज़र आ रही थी। कप्तान बाबर आज़म ने शाहीन अफरीदी को गेंद थमाई और उन्होंने एक ही ओवर में दो लगातार विकेट लेकर मैच में रोमांच बढ़ा दिया। पहले धनंजय डी सिल्वा को, फिर अगली गेंद पर दुनित वेलालागे को आउट कर मैच में टीम को वापसी कराई। आखिरी दो गेंद पर छह रन की ज़रूरत थी। चरित असलंका को चौका मिला और फिर अगली गेंद पर दो रन लेकर टीम को फाइनल का टिकट दिलाया। Srilanka के लिए शुरुआती झटके के बाद टीम को उभरने में कुशलदा मेंडिस ने मदद की। उन्होंने एक छोर को थामे रखा और अपनी हाफ़ सेंचुरी पूरी की। सैतालीस गेंदों पर पाँच चौके की मदद से पचासा जरा और उन्होंने सतासी गेंदों पर आठ चौके और एक छक्के की बदौलत इक्यानवे रन की बेमिसाल पारी खेली। शतक से भले ही चूक गए, लेकिन उन्होंने टीम की जीत में अहम भूमिका निभाई। एशिया कप के सेमीफाइनल माने जा रहे आखिरी सुपर फोर में Srilanka के खिलाफ पाकिस्तान की बल्लेबाजी खराब रही। बारिश से बाधित मुकाबले में Srilanka गेंदबाजों ने पाकिस्तान के टॉप ऑर्डर को नाकाम कर दिया। फखर जमान, बाबर आज़म और मोहम्मद हारिस अपना विकेट गवा बैठे। मथीसा पथिराना ने एक बार फिर कमाल किया तो दुनित वेलालागे ने कप्तान बाबर आज़म का अहम विकेट चटकाया। आखिर में मोहम्मद रिजवान और इफ्तियार ने रन बनाकर टीम को दो सौ बावन रन तक पहुँचाया। पाकिस्तान की टीम की बल्लेबाजी एक बार फिर से बड़े मैचों में फेल साबित हुई। 130 के स्कोर पर ही टीम ने पाँच विकेट गवा दिए थे। इसके बाद मोहम्मद रिजवान और इफ्तियार के साथ मिलकर छठे विकेट के लिए शतक की साझेदारी निभाते हुए टीम को भारत तिहत्तर गेंदों पर रिजवान ने छियासी रन की ताबड़तोड़ पारी खेली। वहीं इफ्तियार ने 40 गेंदों पर सैतालीस बनाकर पाकिस्तान टीम को इस मैच में वापस लाया, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की टीम इस मैच को जीत नहीं पाई और Srilanka ने इस मैच को दो विकेट से जीत लिया और फाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। अब Srilanka की टीम फाइनल में भारत से 17 सितंबर को खेलने वाली है।